बात महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स की करें तो यहाँ पर राजनीतिक हलचलें अभी कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। यहाँ पर एक कहावत काफ़ी पॉपुलर है, एक अनार सौ बीमार। इस तरीके के हालात इस समय महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स में बने हुए हैं। फडणवीस को किनारे लगाने में जुटे हैं शिंदे। अजीत पवार की एंट्री ने पलटा दाव, आखिर इतनी बेचैनी क्यों शिंदे सेना। तेरह जून 2023 को महाराष्ट्र के सभी प्रमुख अखबारों में फुल पेज पर विज्ञापन छपा, जिसमें सर्वे के हवाले से बताया गया है कि महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस के मुकाबले शिंदे ज़्यादा लोकप्रिय मुख्यमंत्री हैं। इस विज्ञापन में न ही फडणवीस का फोटो था और न बाला साहब ठाकरे का। विज्ञापन की टैगलाइन थी, देश के लिए मोदी और महाराष्ट्र के लिए शिंदे। शिंदे गुट ने खुद को इस विज्ञापन से अलग करने की कोशिश की। उनका कहना था कि पार्टी के शुभचिंतक ने ये विज्ञापन छपवाया है। दोनों पार्टियों के बीच भीतरखाने तनाव हुआ है और इसे सुलझा भी लिया गया है, लेकिन माना यह जा रहा है कि फडणवीस को ये साफ हो गया है कि एकनाथ शिंदे आसानी से उनके लिए मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़ने वाले नहीं हैं। इसके बाद सीन में एंट्री होती है अजीत पवार की, जिसमें शिंदे खेमा बेचैन है। एक तरफ शिंदे कह रहे हैं कि महाराष्ट्र की डबल इंजन की सरकार अब ट्रिपल इंजन की हो गई है, वहीं दूसरी तरफ पार्टी बैठक कर रही है और मुख्यमंत्री बनने का सपना संयोग शिवसेना के कुछ नेता नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। सूत्रों के हवाले से अजीत की एंट्री से बेचैन क्यों है शिंदे गुट और महाराष्ट्र में शिंदे, फडणवीस और पवार में कौन चलाएगा ट्रिपल इंजन की सरकार, ये सवाल अभी भी बना हुआ है। महाराष्ट्र में कुल दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटें हैं। सरकार बनाने के लिए बहुमत का आंकड़ा एक सौ पैंतालीस है। बीजेपी, शिंदे की शिवसेना और कुछ अन्य छोटे दलों को मिलाकर एक सौ छियासठ विधायक थे, यानी सरकार कंफर्टेबल मेजोरिटी से चल रही थी। इसी बीच तीन जुलाई दो हज़ार तेईस को अजीत पवार ने उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। उनके आठ विधायकों को मंत्री बनाया गया। संख्या की जरूरत न होते हुए अजीत पवार को शामिल करने से ही शिंदे खामे में बेचैनी बढ़ गई है। अब यहाँ पर अजीत पवार को लाने के पीछे बीजेपी की दो वजह हो सकती हैं। पहला, एकनाथ शिंदे वोट बैंक नहीं ला पाए। बीजेपी ने अक्टूबर 2022 में अंधेरी ईस्ट के उपचुनाव में शुरू में उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली सेना गुट के कैंडिडेट ऋतुजा लटके के खिलाफ मुरजी पटेल को मैदान में उतारा था। हालांकि जब बीजेपी को लगा कि मुकाबला नहीं जीत सकती तो, तो उसने अपना कैंडिडेट वापस ले लिया। इस साल फरवरी में महाविकास अघाड़ी ने शिंदे गुट और बीजेपी को झटका देते हुए विधान परिषद चुनावों में पांच में से तीन सीटें जीत लीं। साथ ही महत्वपूर्ण नागपुर शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र में, अमरावती स्नातक निर्वाचन क्षेत्र में बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा। नागपुर और अमरावती में मिली हार चौंकाने वाली है। ये दोनों सीटें आरएसएस और महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र, देवेंद्र फडणवीस का गढ़ मानी जाती हैं। साथ ही इन चुनावों में शिंदे शिवसेना का कोई असर नहीं छोड़ सकी। मार्च 2023 में पुणे के कस्बा पेठ और पिपरी विधानसभा सीट में कस्बा पेठ में बीजेपी 30 साल बाद चुनाव हार गई। ये बीजेपी के लिए सबसे बड़ा झटका है। इसी बीच मई में महाराष्ट्र के प्रमुख मीडिया हाउस सकाल टाइम्स ने विधानसभा चुनाव को लेकर एक सर्वे किया, जिसमें एनडीए महाविकास अघाड़ी के मुकाबले आठ प्रतिशत वोटों से पीछे थी। यहाँ से बीजेपी को लगने लगा कि एकनाथ शिंदे भले ही अपने साथ उनतालीस शिवसेना विधायक ले आए हैं, मगर सबसे जरूरी यानी शिवसैनिकों को बीजेपी को शिफ्ट करने में नाकाम रहे। यही वजह है कि महाराष्ट्र सरकार 200 नगर पालिका और 23 नगर निगमों के चुनावों को एक साल के लिए टाल रही है। और दूसरी वजह फडणवीस के लिए खतरा बन रहे हैं शिंदे। तेरह जून को महाराष्ट्र के सभी प्रमुख अखबारों में छपे फुल पेज विज्ञापन का जिक्र हम ऊपर कर चुके हैं। इससे पहले फडणवीस को ये साफ हो गया है कि एकनाथ शिंदे आसानी से उनके लिए मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़ेंगे नहीं। माना यह जा रहा है कि विधानसभा में संख्या के लिहाज से जरूरत न होते हुए भी बीजेपी ने शिंदे गुट के तेवरों को कंट्रोल में रखने के लिए अजीत पवार और उनके नौ समर्थक विधायकों को मंत्री बनाया गया है। एकनाथ शिंदे को कंट्रोल करने के लिए बीजेपी के पास एक और हथियार है। महाराष्ट्र विधानसभा के स्पीकर राहुल नार्वेकर बीजेपी के विधायक। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक नार्वेकर को ही सीएम शिंदे समेत 16 विधायकों की अयोग्यता का फैसला करना है। राजनीतिक लिहाज से ये कदम साफ है कि राहुल किसके पक्ष में फैसला सुनाएंगे, लेकिन अगर एकनाथ शिंदे ताकत दिखाने की कोशिश की तो तस्वीर उलट भी सकती है। इस स्थिति में फडणवीस मजबूत होंगे और शिंदे शिवसेना किसी फैसले का विरोध नहीं कर पाएगी। और सवाल यहाँ ये भी उठता है, क्या अजीत पवार बनेंगे महाराष्ट्र के ट्रिपल सरकार के नए ड्राइवर? अजीत पवार ने बुधवार को बांद्रा के भुजबल नॉलेज सिटी के एमईटी सेंटर एनसीपी नेताओं की बैठक बुलाई थी। अजीत पवार के बयान से ये साफ है कि मौका मिलते ही वह सीएम पद के लिए दावा करेंगे। वहीं आगे की रणनीति तय करने में जुटी है शिवसेना। यूनाइटेड शिवसेना छोड़कर शिंदे के साथ आए करीब ढाई दर्जन विधायक एक साल से मंत्री बनने का इंतजार कर रहे हैं। बावजूद इसके एक साल से राज्य कैबिनेट का विस्तार नहीं किया गया। अब अचानक एनसीपी के नौ नए मंत्रियों में शामिल होने के बाद राज्य मंत्री परिषद में केवल चौदह मंत्रियों की जगह खाली है। चुनौती यह है कि चौदह मंत्री किसे बनाया जाएगा, बीजेपी के अपने वफादारों उद्धव से बगावत करने वाले शिंदे गुट के विधायकों को या शरद से बगावत करने वाले एनसीपी के विधायकों को। यही वजह है कि शिंदे शिवसेना के सभी मंत्रियों ने सोमवार सुबह सीएम शिंदे ठाणे स्थित उनके निजी आवास पर मुलाकात की। इस दौरान कैबिनेट मंत्री उदय सामंत, गुलाब राय पाटिल, शंभूराज देसाई के साथ शिंदे गुट के नेता दादा भुसे, संदीप भुवरे मौजूद थे। सभी ने सीएम शिंदे के साथ संक्षिप्त बैठक की, जिसमें उन्होंने विभाग के संभावित बंटवारे पर चर्चा की। इसके साथ ही उन्होंने अजीत पवार और उनके वफादारों को सरकार में शामिल करने के फैसले पर भी नाराजगी जताने के साथ ही आगे की रणनीति तय करने में जुट गई है। इसी तरीके की देश और दुनिया की खबरों के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए।